Hello friends this is Panjwaani again Friends C programming video lecture series में function design techniques ह cruel例 function design techniques में पिछले video lecture में हमने third style देखा था ठीकियो, और आज हम fourth style of function design technique देखेंगे तो आज हम जो देखने वाले हैं वा हे tag nothing and return nothing मदलब ऐसा function जिसमें कोई argument भी नहीं होगा और कोई return type भी नहीं होगा ठीक है जब लिखाए take nothing मतलब argument आपको कुछ नहीं देना है और return nothing मतलब यहाँ float की जगा क्या आ जाएगा void आ जाएगा ठीक है अब ना तो यह function आपसे कुछ लेगा call करते समय और ना ही कुछ return करेगा जहाँ पे call किया होगा तो return तो कुछ होगा नहीं तो यह float D में हटा देता हूँ ठीक है यह पिछले वीडियो लेक्चर में जो हमने प्रोग्राम बनाया था उसी में एडिट कर रहा हूँ ठीक है कुछ return नहीं होगा तो यह जो call किया है तो कुछ return नहीं होगा तो receive करने की जर्वत नहीं है ठीक है तो हमने call किया average function को कोई value इसमें pass नहीं की control जाएगा जहां पर यह बना हुआ होगा इसका कुछ return टाइप नहीं रहेगा अब अगर हम कुछ value पास नहीं करेंगे तो average किसका निकालेंगे तो वो value हम यहां पर भी ले सकते हैं हमने तीन variable बना दी ABC और एक X नाम का variable बनाया जिसमें average calculate होके आएगा तो message दे दिया enter any three numbers तीन variable जो बनाये थे ABC उसके अंदर तीन value ले ली average calculate की X के अंदर average आ चुका है अब इसको हम return न करवाते हुए यहां पर भी तो print करवा सकते हैं ठीक है तो यहां पर हमें return नहीं करवाना है यहीं print करवाना है तो यहीं पर मैंने print करवा दिया average is percent F और यहां पर X तो यह average print हो जाएगा मतलब function में ही हमने user से value ली और function के अंदर ही हमने output भी display कर दिया तो इस technique को कभी use कर सकते हैं जब हमारे पास multiple inputs हैं मतलब अभी तो जैसे तीन argument है ABC ठीक है अभी मतलब तीन variable का हम क्या कर रहे हैं तीन number का हम average calculate कर रहे हो सकता है काफी ज़्यादा numbers हो तो उस समय हम argument पास न करते वे function के अंदर ही आके values ले सकते हैं ठीक है और जब result multiple हो जैसे sum भी दिखाना है average भी दिखाना है ठीक है और भी कोई task perform करना है तो multiple result आने वाले हैं तो हम इसी के अंदर print करवा देंगे उसको ठीक है return करने के बजाए तो friends इसको भी हम run करके देखते हैं ठीक है मुझे एक बाद यहां पर reload करना पड़ेगा तो friends मैंने reload कर दिया है और अब मैं run करके देखता हूं देखता हूं average आ रहा है कि नहीं आ रहा है तो मैंने लिखा four five three average four correct so friends यह था fourth style of function design technique so friends मिलते है next video lecture में तब तक के लिए bye bye thank you so much